क्या हाल चाल दोस्तों, एप्पल का नया iPhone 16 plus and iPhone 16 दोनों आ चुके हैं। हमने प्रो सीरीज की अनबॉक्सिंग आप लोगों के लिए चैनल पे डाल दी है। एप्पल की नॉन प्रो सीरीज में मेरे हिसाब से अभी तक का सबसे बड़ा चेंज है। इस बार जो प्रो वेरिएंट में फीचर्स निकाले हैं ऑलमोस्ट सारे आपको इनमें भी मिलते हैं। एक नया कैमरा बटन है, एप्पल के नए एआई फीचर जो आएंगे तब इस पे भी होंगे। कंसोल लेवल गेम्स आप चला सकते हो। डिजाइन में एक काफी bada upgrade करा गया है, एप्पल के हिसाब से काफी बड़ा। एक्शन बटन ऐड करा गया है, नए कलर्स हैं और भी बहुत सारी चीजें हैं जो अंदर छुपी हुई हैं, सारी आप लोगों को दिखाएंगे। मैं पर्सनली काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ। Let's go. ये सबसे पहली चीज जो मैंने बॉक्स पे नोटिस करा, बैक साइड पे असेंबल्ड इन इंडिया तो लिखा ही हुआ है, बट उसके साथ साथ साइड में कंट्री ऑफ ओरिजिन भी इंडिया एंड मैन्युफैक्चर्ड बाय भी एप्पल इंडिया प्राइवेट लिमिटेड। तो पहली बार है जब एप्पल के ब्रांड न्यू डिवाइसेस इंडिया में ही बनाए जा रहे हैं स्टार्टिंग से फिनिश तक। और प्रो सीरीज में ऐसा नहीं है, प्रो सीरीज की कंट्री ऑफ ओरिजिन चाइना है यानी असेंबल्ड इन चाइना ही पीछे की तरफ ही लिखा। सबसे पहले आपने एक चीज नोटिस करी होगी, जो प्रो वाला वर्जन है उसमें स्क्रीन दिखा रखी है, बट जो नॉन प्रो वाला वर्जन है उसमें बैक दिखा रखी है, क्योंकि इसमें बैक में ज्यादा कुछ नया नहीं है और इसमें फ्रंट में ज्यादा कुछ नया नहीं है। भाई सबसे पहले भाई iphone 16, बट ये है एप्पल का नया iphone 16। मेरे को पर्सनली भाई इस बार जो नॉन प्रो सीरीज है वो थोड़ी ज्यादा एक्साइटिंग लग रही है, क्योंकि ऑफकोर्स एक डिजाइन चेंज है। एंड एक चीज, ये कलर्स जो इवेंट में दिखाए थे और जो हाथ में दिख रहे हैं वो एकदम ही अलग है। इवेंट में कुछ ज्यादा ही चटक से दिख रहे थे। ये टोटल पांच कलर्स में आ रहा है। हमारे पास स्टील और अल्ट्रामरीन है, उसके अलावा ये black, pink and white colour में आ रहा है। बड़े काफी इंटरेस्टिंग सा डिजाइन है। iphone 10 जो थी उससे थोड़ा थोड़ा सिमिलर लग रहा है, बट एक बार और भी आपको चीजें बता देता हूँ मैं। इसमें टाइप सी टाइप सी एक ब्रेडेड केबल है और सिम इजेक्टर टूल मिल रहा है। इंडिया के बाहर वाले वेरिएंट्स में सिम इजेक्टर भी नहीं मिलता। काफी लोगों को कंफ्यूजन हो गई थी क्योंकि उनमें ई सिम ही है, उनमें फिजिकल सिम नहीं होती। उसके अलावा कुछ पुस्तकें हैं डायनेमिक आइलैंड वाली शेप में है, ये सेम ही है जो प्रो में मिल रही थी। और ऑफकोर्स दोस्तों इस बार कोई स्टिकर्स नहीं है जो ज्यादातर लोग डब्बे में छोड़ देते थे। वैसे अगर आपको चाहिए तो मैं एक सीक्रेट टिप्स बताता हूँ, अगर एप्पल स्टोर पे आप जाके खरीदोगे एंड उनसे मांगोगे स्टिकर्स तो आपको अलग से दे देंगे। थोड़ा भाई खोल लेते हैं। <laughs> इस बार नए कवर्स भी आए। 15 सीरीज से हाथ में पकड़ने में बहुत ही ज्यादा डिफरेंट फील हो रहा है। इस बार डिजाइन काफी अलग सा है, दो बड़े बड़े लेंसेज हैं और जो कैमरे का बम्प है ये बैक पैनल से कनेक्टेड है, तो काफी सीमलेस सा फील हो रहा है। 16 प्लस का डिजाइन भी काफी सिमिलर है एंड जो बैक साइड में टेक्सचर है, पिछली बार भी मैट फिनिश वाला टेक्सचर था, इस बार भी मैट फिनिश है, बट जो हाथ में पकड़ने फील है वो थोड़ी सी डिफरेंट है। एंड जो भी लोग अपग्रेड कर रहे हैं उनको बहुत ही रिफ्रेशिंग सी फील आएगी। बट कैमरा 16 और 16 प्लस में दोनों का सेम साइज है, तो इसमें ऐसा लगता है कि एकदम कोने तक पहुंच गए। इसमें काफी बैलेंस्ड फील होता है। अगर आप हाथ में पकड़ो आप बहुत छोटी छोटी चीजें शायद नोटिस कर पाओ। पहले जो डिस्प्ले होता था वो बिल्कुल ही फ्लैट होता था, बट अब एजेस पे बहुत ही स्लाइड सा एक कर्व है, तो एक कंफर्टेबल सी फील आती है हाथ के अंदर। एंड ऑफकोर्स बिल्ड की बात करिए ना, दो तीन चीजें और आप नोटिस करोगे। राइट साइड में पावर बटन के नीचे एक नया कैमरा बटन दे रखा है। हम इसको बटन बोल रहे हैं बट एप्पल ने इसको कहीं पे भी पूरी प्रेजेंटेशन के अंदर बटन नहीं बोला। इवन जो एप्पल के एम्प्लॉइज हैं, उन्होंने भी इंटरव्यूज दिए थे, उन्होंने भी इसको कहीं पे भी बटन नहीं बोला। और मेरे को कंफ्यूजन थी कि एक्चुअल बटन है या फिर जैसे एप्पल का ट्रैक पैड होता है, अगर उसको आप ऐसे कपड़ा लगा के दबाओगे तो नहीं दबता है, आप उंगली से दबाओगे तो बस वाइब्रेट होता है, ऐसा लगता है कि वो दबा है, बट ऐसा नहीं है। ये एक्चुअल एक बटन है जो हाफ प्रेस भी होता है और पूरा प्रेस भी होता है। अब कैमरा बटन के साथ एक दिक्कत आप लोग फील कर सकते हो, ये भाई ये पूरा फ्लश है, एक बटन की तरह ऊपर उठा नहीं हुआ है। एंड अगर आप कोई केस लगाते हो तो यहाँ पे छेद होगा एंड वो छेद के साथ ये बढ़िया से काम नहीं कर पाएगा, तो आपको एप्पल का ही केस यूज करना पड़ेगा क्योंकि एप्पल का फ्लश है, यहाँ पे एक ग्लास लगा एंड ये बढ़िया काम करता है भाई, ऊपर नीचे करने में मेरे को ऐसे कोई दिक्कत नहीं लगी। एंड ये केस का प्राइस है पाँच हज़ार रुपये। हाँ भाई थोड़ा सा खर्चा उड़ जाएगा। <laughs> And of course left side में एक एक्शन बटन भी आपको मिलता है एंड ये भी iphone 16 में एकदम ही फ्रेश है। और भी छोटी छोटी चीजें जो ज्यादातर लोग शायद नोटिस ना करें, बैक साइड में ये जो कैमरे वाला ग्लास है, एप्पल ने पहली बार इसके अंदर सफायर ग्लास लगाया जो प्रो सीरीज में आता था, बट क्योंकि एकदम कोने में कैमरा कर दिया है तो अगर आप डेस्क पे रख के टाइप कर दो तो आपका फ़ोन थोड़ा कथक टाइप कर सकता है। वेट पिछली बार से एक ग्राम कम है बट ज़्यादातर लोग नोटिस नहीं कर पाएंगे। बट एक चीज़ में ज़ीरो चेंज है, वो है इसका डिस्प्ले। देखो मैं आपको एक रेफरेंस बताता हूँ, इस टाइम पे पंद्रह हज़ार रुपये के ऊपर ऐसा कोई स्मार्टफोन नहीं है जिसमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज का डिस्प्ले ना हो, एक्सेप्ट iPhone. एंड ये आईफोन्स अस्सी हज़ार नब्बे हज़ार रुपए के आते हैं और ये एक मेरे हिसाब से बेसिक नेसेसिटी है। मेरे हिसाब से एप्पल का थॉट प्रोसेस रहा होगा कि यार प्रो सीरीज और इसमें कुछ तो डिफरेंस होना चाहिए एंड हर बार वो डिफरेंस क्रिएट करने के लिए कुछ चीजें होती हैं, बट यार 120 हर्ट्ज नहीं तो कम से कम 90 हर्ट्ज इसका डिस्प्ले करा जा सकता था। तो वो एक चीज है मेरे को थोड़ा सा ऑफ लगी। बट वैसे अगर आप डिस्प्ले यूज करोगे आपको ऊपर की तरफ एक डायनेमिक आइलैंड मिलेगा, इसकी ब्राइटनेस अच्छी है, कॉन्ट्रास्ट अच्छा है। अगर आप डिस्प्ले में वीडियोस देख रहे हो, गेम्स वेम्स खेल रहे हो, आपको डेफिनेटली मजा आएगा। बट ऑफ कोर्स इस डिस्प्ले को आपको और सुंदर बनाना हो तो हमारी प्यारी एप्लीकेशन फ्रेश वॉल्स पे आप जाके प्यारे प्यारे वॉलपेपर्स डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें स्पेस वाले एस्ट्रोनॉट है, कुछ फूल पौधे हैं, अलग अलग कैटेगरीज हैं। अगर आप एप्पल के ऐप स्टोर पे भी जाके खोलोगे तो उसमें हमारा number one graphic and design में आता है। काफी सारे लोग हैं जो पसंद करते हैं, thank you so much. But छोटी छोटी चीजें, डिस्प्ले शायद अपग्रेड ना करो, बट मेरे को ना एक एनिमेशन काफी कूल लगा। जैसे आप फोन को अनलॉक करते हो तो ये काफी अलग से शेप में मूव करते हैं। उसके बाद अगर आप ऐसे साइड से स्क्रॉल कर रहे हो तो भी इस वॉलपेपर को ना अलग सा ये ब्लर करता है, तो एक अलग सा एनिमेशन सा फील होता है। बट हाँ भाई आ जाते हैं हमारे बटन के ऊपर। ये बहुत रेयर होता है पता है एप्पल के केस में कि भाई प्रो सीरीज में एक नया फीचर निकालना ना, वो सेम फीचर आपको नॉन प्रो सीरीज में भी मिले। हाँ, जो कैमरा बटन प्रो सीरीज में है वो सेम बटन इसके अंदर भी है। नॉर्मल बटन से दिखने में थोड़ा सा ज्यादा शाइनी है एंड हल्का सा एक बॉर्डर फील होता है। वैसे हमने प्रो सीरीज में अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है कैमरा बटन, बट मैं आपको एक क्विक रिकैप देता हूँ। मेरे हिसाब से एक एक्सपेरिमेंट है एप्पल की तरफ से। सबसे पहले ये काफी वियर्ड सा कैमरा बटन है। अगर फोन बंद है और आप हाफ दबा रहे हो तब कुछ नहीं होगा, मतलब हल्का जोर से आप दबा रहे हो कुछ नहीं होगा, आपको क्लिक ही करना पड़ेगा। एंड एक क्लिक अगर आप करोगे तो आपका कैमरा आप खुल जाएगी। एक सिंगल क्लिक से आप फोटो खींच सकते हो एंड प्रेस एंड होल्ड अगर आप करोगे तो वीडियो बननी चालू हो जाएगी। ठीक है, इसके बाद अगर इस पर आप डायरेक्टली स्वाइप करोगे तो कुछ नहीं होता है, बट आप हल्का सा प्रेस करोगे तो ऐसा एक मोड आ जाता है, जैसे इसमें अभी ये एक्सपोजर चेंज हो रहा है, बट मैं इसको फिर से टैप इन करूँगा, डबल टैप में करूँगा, इसके बाद मैं इसको चेंज कर दूंगा भाई डेप्थ, जूम, कैमराज, मैं इसको जूम पे कर दूंगा। तो अब मैं इसको क्लिक करके जूम इन कर सकता हूँ। एंड मैं एकदम ऑनेस्टली बताऊँ, काफ़ी इंटरेस्टिंग तरीके से काम करता है, क्योंकि अगर मैं ज़्यादा तेज़ स्वाइप करूँ तो काफ़ी तेज़ स्वाइप होता है, एंड अगर मैं धीरे धीरे स्वाइप करूँ तो धीरे धीरे स्वाइप होता है। एंड मैं बहुत हल्का सा अगर मेरे को जूम इन जूम आउट करना हो तो मैं वो भी कर सकता हूँ। एंड इसको ऑफकोर्स मैं चेंज कर सकता हूँ, जैसे अगर मैं इसको जूम की जगह कैमरेज पे कर दूँ तो ये कैमरा ही चेंज करेगा, जूम नहीं करेगा। एंड उसके अलावा मेरे को और कुछ जैसे फोटोग्राफिक स्टाइल्स है या टोन चेंज करनी है, वो सारी चीज़ें मैं कर सकता हूँ। डेप्थ इसमें चेंज नहीं हो रही, बट हम इसको जूम पे ही लगा रहने देंगे। जब मैं एप्पल की प्रेजेंटेशन देख रहा था, मैं इमेजिन कर रहा था यार कि मैं इसको कब यूज करूंगा इस वाले बटन को, एंड मेरे को समझ नहीं आया, क्योंकि यार मैं पर्सनली बहुत ज्यादा फोटोज खींचता हूँ, हम वीडियोस बनाते हैं, यहाँ पे भाई प्रोडक्शन में हमारा अच्छा खासा हमारा सेटअप है, बट मेरे को समझ नहीं आया कि भाई इसको यूज कब करा जाएगा। एंड जब ये हाथ में आ गया है, हमने प्रो सीरीज में इसको काफी यूज भी कर लिया, मेरे को स्टिल ये एक एक्सपेरिमेंट की तरह लग रहा है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आपको कैमरा खोलना है तो आप एक्शन बटन से भी खोल सकते हो, आप बैक पे डबल टैप करके भी खोल सकते हो, और फ्रंट में ऐसे प्रेस एंड होल्ड करके भी काफी तेजी से खुल जाता है। और उसके साथ साथ ये बटन काफी अच्छे से काम करता है, काफी अच्छे से चीजें कर लेता है, बट सेम चीजें करता है जो मैं नॉर्मली भी अपने फोन के साथ कर सकता हूँ। मैं पर्सनली बहुत बड़ा फैन हूँ स्टीव जॉब्स का, एंड मेरे को याद है जब पहला iphone बना था, स्टीव जॉब्स ने बहुत ही ज्यादा मेहनत करी थी कि भाई एक भी एक्स्ट्रा बटन नहीं होना चाहिए। एंड क्योंकि उनका कहना था कि यार हमारी उंगली से हम डायरेक्टली स्क्रीन को टच करें वो सबसे ज्यादा बेस्ट बटन होता है। और जब एप्पल नए बटन्स एक्स्ट्रा ऐड कर रहा है जिसकी कोई ऐसे नीड नहीं है, तो मेरे को वही सेम चीज कॉन्ट्रडिक्ट होती हुई दिख रही है। अगर ये सेम बटन से मैं कुछ ऐसी चीजें कर पाता जो नॉर्मली मेरे को करने में काफी टाइम लगता है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं टैप करता हूँ और डायरेक्ट सिनेमैटिक वीडियो रिकॉर्ड होनी स्टार्ट हो जाती, या फिर डायरेक्ट प्रो रेज में एक सर्टेन सेटिंग में मेरी वीडियो डायरेक्ट रिकॉर्ड होनी शुरू हो जाती, तो वो काफी ज्यादा कन्वीनियंट होता। क्योंकि अगर ये फीचर प्रो लोगों के लिए बनाया गया है तो प्रो लोग जिस चीज के लिए यूज करेंगे उसके लिए बनाया जाना चाहिए था। इस टॉपिक पे ना हमने पॉडकास्ट पे काफी अच्छे से बात करी, बट टेक्नोलॉजी में ना एक थ्योरी है, मैं उसको कीबोर्ड थ्योरी बोलता हूँ। <laughs> उस थ्योरी के हिसाब से कैमरा बटन ज्यादातर लोग यूज नहीं करेंगे। वो थ्योरी है जो कीबोर्ड होता है उसमें क्वर्टी लिखा है। आपने कभी सोचा कि वो एबीसीडी क्यों नहीं होता? क्योंकि जो पहले कीबोर्ड बने थे वो एबीसीडी करके बने, बट वो फिजिकल कीबोर्ड से टाइपराइटर वाले और वो जाम हो जाते थे जब बंदे तेजी से टाइप करते थे। तो उन्होंने रियलाइज करा यार इसको जंबल करके क्वर्टी ऐसे करके कर देंगे ना तो लोग धीरे धीरे टाइप करेंगे और कीज जाम नहीं होंगी। बट जब नॉर्मल कीबोर्ड्स आ गए तो किसी ने वापस स्विच नहीं करा ए बी सी डी वाले कीबोर्ड पे। वो लोग नॉर्मल जो कीबोर्ड क्वर्टी वाले चल रहे थे वही चल रहे हैं, और अभी तक हम वही सेम कीबोर्ड यूज कर रहे हैं। और यही थ्योरी है कि अगर आप एक कोई नया फीचर या एक कोई नया प्रोडक्ट निकालते हो तो अगर वो पिछले वाले से थर्टी परसेंट बेटर नहीं है, लेट्स से वो दो परसेंट या पाँच परसेंट बेटर है। ज़्यादातर लोग वो जो फ्रिक्शन होता है ना शिफ्ट करने का, उसके थ्रू नहीं जाना चाहेंगे एंड वो पुराना वाला ही यूज़ करते रहेंगे। क्योंकि अभी भी हम कीबोर्ड स्विच कर सकते हैं वापस एबीसीडी वाला, बट हमको आदत पड़ चुकी है इस चीज़ की, तो हम शिफ्ट नहीं करना चाहेंगे। सेम चीज़ इस कैमरा बटन के साथ भी लगती है। जितने भी लोग हैं जो व्लॉग बनाते हैं उन सबको आदत हो चुकी है कैमरा खोल के डायरेक्ट रिकॉर्ड करने की, एंड उनकी आदत चेंज इसलिए नहीं होगी क्योंकि इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कोई अलग फंक्शनलिटी दे रही हो। तो दोस्तों techburner ब्रेकडाउन भाई को बता दिए, मेरे को इस कैमरा बटन का एक थोड़ा यूजफुल केस लगा, और इसमें मैं इसको एक सिंगल टच पे इंस्टाग्राम पे सेट कर सकता हूँ, बट इसमें भी मैं बस फोटो ले सकता हूँ, प्रेस एंड होल्ड करके अगर वीडियो बन जाती तो थोड़ा सा ज्यादा यूजफुल होता। हर बार अगर आप नोटिस करोगे तो एप्पल का जो पिछले जनरेशन वाला प्रोसेसर होता है वो आपको नॉन प्रो सीरीज में मिलता है, बट इस बार ऐसा नहीं है। एप्पल का नया ए एटीन चिपसेट इसमें भी है, और मेरे हिसाब से एप्पल इंटेलिजेंस के से ज्यादा केपेबल होगा या कुछ होगा तो इसलिए करा गया होगा। इस बार सारे आईफोन्स के अंदर एट जी बी रैम आपको मिलती है, तो पिछली बार से एक अच्छा bada upgrade परफॉर्मेंस में भी मिलेगा आपको। रेजिडेंट ईविल हमने इसमें खेल के देखी, अच्छी चल रही थी, एकदम कंसोल लेवल ग्राफिक्स तो नहीं थे, बट मजा आ रहा था भाई देखने में। अब फोन भाई बहुत तगड़े हो गए, हमने जी टी ए फाइव भी एंड्रॉइड फोन्स में चला रखी है एंड वो मस्त चलती है भाई, forty five fifty F P S, अब आईफोन्स पे भी गेम वेम चल रही है भाई, पूरा माहौल सेट हो रहा है भाई, गेमिंग कंसोल रिप्लेस हो सकते हैं। <laughs> वैसे अगर आप थोड़ी देर खेलोगे तो हीट हल्का सा होता है एंड थोड़े बहुत फ्रेम ड्रॉप्स आपको मिलते हैं, बट मेरे हिसाब से धीरे धीरे ऑप्टिमाइज भी करा जा सकता है उसको। बट एक चीज और जो एप्पल के प्रो सीरीज में और नॉन प्रो सीरीज में दोनों साथ में आई है, वो है फ्यूजन कैमरा। अब देखो मैंने ना बहुत सारे नाम वाम सुने हैं। फ्यूजन कैमरा बेसिकली आपकी फोटोज को फास्ट बना देता है, काफी सारी प्रोसेसिंग वोसेसिंग है वो जल्दी कर देता है। तो अगर आप नॉर्मली फोटोज ले रहे हो तो ब्लर कम आएगा, अगर सामने वाला बंदा मूव कर रहा है तो ज्यादा हिली हुई फोटो नहीं आएगी। एंड इवन अगर आप 48 मेगापिक्सल में भी फुल क्वालिटी पे खींचो, ऑफकोर्स हल्का सा टाइम लगता है, बट वाइड में ऑफकोर्स प्रो जितना फास्ट नहीं है, बट काफ़ी क्विकली फोटोज ले लेता है। एच I F max बंद करो तो काफ़ी तेज़ी से फोटो ले लेता है। एंड हमारे स्टूडियो में भाई काफ़ी अलग अलग टाइप के लोग हैं, सबके हमने हिलते डुलते फोटोज लिए। फोटोज भाई डेफिनेटली काफ़ी फास्ट लेता है। कैमरे में एक्चुअल फोटोज जो निकल के आई हैं उसमें मेरे को कोई डिफरेंस नहीं फील होता iphone 15 और 16 में। इस बार बस आप मैक्रो फोटोज और ले सकते हो। ये वन एक्स है, मेरे को इवेंट के देखते टाइम थोड़ी कंफ्यूजन हुई थी कि भाई वाइड में कि वन एक्स। वीडियोज में हम कंपेयर कर रहे थे जो एच डी आर है तो जो बादल है वो हल्के से बेटर आ रहे थे, वो इसलिए क्योंकि डॉल्बी विजन ऐड कर रखा है। बट इसमें अभी भी फोर के सिक्सटी में ही आप मैक्स रिकॉर्ड कर सकते हो, फोर के वन ट्वेंटी नहीं है। बट ऑफकोर्स आप स्पेशल वीडियोज रिकॉर्ड कर सकते हो। ये थ्री डी वीडियोज होती हैं जो बस आप एप्पल के विजन प्रो में देख सकते हो, उसके अलावा किसी भी और V R A R headset में आप नहीं देख सकते, जो इंडिया में मिलता नहीं है। बट एक चीज मेरे को काफी कूल लगी, जितने भी व्लॉगर्स हैं, जितने भी लोग वीडियोज वीडियोज बनाते हैं iphone से, उन सबको काफी ज्यादा मजा आएगा। ये है स्पेशल ऑडियो।
जैसे अभी आप सुन पा रहे होगे, अभी यहाँ पे ना काफ़ी सारी एको एंड काफ़ी सारी नॉइज है।
अब इसमें जब मैं रिकॉर्ड स्पेशल ऑडियो में कर रहा हूँ तो बाद में मैं चेंज करके इस ऑडियो को कुछ ऐसा कर सकता हूँ। तो अब ये जो ऑडियो है ये पहले से काफ़ी बेटर हो चुकी है एंड काफ़ी सारी नॉइज़ भी हटा देता है, तो काफ़ी अलग सी ऑडियो आती है।
काफ़ी सारी एको, काफ़ी सारे नॉइज हटाया था एंड मेरे हिसाब से हल्का सा रोबोटिक साउंड करता है, बट आपको कोई अलग सॉफ्टवेयर नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, डायरेक्ट फोन के अंदर ही। एंड ऑफकोर्स इसके तीन चार मोड्स हैं। एक इन फ्रेम है जो आपको बस कैमरे में दिख रहा है, बस उसी की ऑडियो आएगी, उसके अलावा बाकी सारी ये कट आउट कर देगा। एक दूसरा सिनेमैटिक है, अगर आप कुछ अलग ही सिनेमा लेवल कुछ शूट करने जा रहे हो। उसके अलावा मेरे को फोटोग्राफिक स्टाइल्स भी थोड़े कूल लगे, जैसे अगर आप यहाँ पे जाओगे तो आप इसको ना चेंज करके रख सकते हो, स्टैंडर्ड को भी इसमें ब्राइटनेस बढ़ा के आपको रखनी है, या फिर आपको ब्लैक एंड व्हाइट में लेना है, या फिर जो पहले से भी मोड्स है ना, जैसे वाइब्रेंट है तो वाइब्रेंट को भी आप और वाइब्रेंट कर सकते हो। एंड उसके अलावा नेचुरल है, luminous, dramatic, quiet, cosy, ethereal. Last time अगर आप लोगों को याद हो जो 15 प्लस था और 14 प्लस भी था, उसमें iPhone प्रो मैक्स से ज्यादा बैटरी, मतलब वो ज्यादा चलता था क्योंकि उसकी डिस्प्ले भी 60 हर्ट्ज पे था, ब्राइटनेस भी थोड़ी कम थी, प्रोसेसर भी थोड़ी कम पावर लेता था, पर इस साल वो बदल गया। <laughs> बहुत सारे लोग जिनको भाई सबसे बड़ी बैटरी के साथ एक iphone चाहिए था वो प्लस पे जाते थे, वो प्रो मैक्स पे नहीं जाते थे। एंड एप्पल का थोड़ा सा रेवेन्यू वहाँ पे लॉस हो रहा था, तो इस बार उन्होंने प्रो मैक्स की बैटरी काफी बढ़ा दी और उसको काफी ज्यादा एडवर्टाइज भी करा कि भाई iphone की सबसे ज्यादा बैटरी। बट आप लोगों ने शायद नोटिस करो जो प्लस में सबसे बड़ी बैटरी थी वो नहीं बताया था। <laughs> वो एक सीक्रेट था जो हमने फाइंड आउट करके आप लोगों को बताया था। बट हाँ भाई, iphone 16 और 16 प्लस दोनों में पिछली बार से इंप्रूव्ड है बैटरी, दस परसेंट के अराउंड का इंप्रूवमेंट समझ सकते हो। अगर अभी आप iphone की स्पेसिफिकेशन देखोगे तो एप्पल बता रहे हैं इन दोनों के अंदर पच्चीस वॉट की चार्जिंग है, बट इससे थोड़े फास्ट चार्जर से भी चार्ज हो रहे हैं। बट हम पूरा बैटरी टेस्ट करके आपको इसका असली सच बता सकते हैं। आप बताना कमेंट सेक्शन में आपको चाहिए कि नहीं। बट लास्ट टाइम से अगर एप्पल बोलेगा तो उसको 25% का इंक्रीज बोलेगा, हम इसको छोटा इंक्रीज बोलेंगे। बेसिकली एप्पल ने अपने इवेंट के अंदर दो चीजों पे सबसे ज्यादा फोकस करा था, एक ये कैमरा बटन था और दूसरा एप्पल इंटेलिजेंस था। अभी इन दोनों फोन्स में एप्पल इंटेलिजेंस आएगा बट अभी लॉन्च नहीं हुआ है। एंड इसके लिए मेरे को थोड़ा सा बुरा लगा क्योंकि ये यूजुअली ऐसा होता नहीं है। एप्पल ने डब्ल्यू डब्ल्यू डी सी में एप्पल इंटेलिजेंस बताया था, काफी सारे लोग बेटा में टेस्ट कर रहे हैं बट अभी तक लॉन्च नहीं करा है। तो इन फोन्स के अंदर भी अगर आप नए खरीदते हो आपको दिसंबर तक एप्पल इंटेलिजेंस नहीं मिलेगा। और एप्पल इंटेलिजेंस जो इंडियंस की इंग्लिश पे चले वो एप्पल ने बस बोला है कि नेक्स्ट ईयर मिलेगा। अब नेक्स्ट ईयर कब मिलेगा ये नहीं पता। तो हमने iphone 15 pro के अंदर बेटा डाल के एप्पल इंटेलिजेंस डाला है एंड इसमें आपको थोड़ा सा अलग सा एनिमेशन दिख जाता है। एंड ऑफकोर्स फीचर बेटा में है तो एकदम कंप्लीट नहीं है। एंड ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट चीजें एप्पल ने इवेंट में बताई थी वो अभी बेटा में भी लॉन्च नहीं हुआ है, मतलब जो टेस्टिंग वाला सॉफ्टवेयर है उसमें भी लॉन्च नहीं करी गई है। बट जो iOS 18 के फीचर्स हैं वो आपको सब मिल जाते हैं इस वाले फोन के अंदर। होम स्क्रीन आप कस्टमाइज कर सकते हो, आइकन के कलर्स वलर्स चेंज कर सकते हो, आइकन को बड़ा छोटा करना है, आपको टेक्स्ट हटाना है डेस्कटॉप से, रीअरेंज करना है, कंट्रोल सेंटर को थोड़ा कस्टमाइज करना है। एक गेम मोड भी है जो बस एक नोटिफिकेशन दिखाता है कि हाँ भाई चल रहा है। अब क्या हो रहा है इससे हमको ज्यादा फर्क पता नहीं चला क्योंकि गेम वैसे भी स्मूथली चलती है सारी। इन दोनों आईफोन्स का प्राइस सेम है जो लास्ट टाइम था। iphone 16 one twenty eight GB वाला आपको मिलेगा अस्सी हजार रुपए का और 16 प्लस स्टार्ट हो रहा है एट्टी नाइन थाउजेंड, मतलब नब्बे हज़ार रुपये से। मेरे को काफ़ी सारी चीज़ें नई लगी। अगर आप कैमरा और डिस्प्ले हटा दो आपको परफॉर्मेंस में काफ़ी बड़ा बम्प मिलता है। उसके अलावा डिज़ाइन काफ़ी नई है, काफ़ी सारे नए फीचर्स मिलते हैं और सॉफ्टवेयर से भी काफ़ी सारी छोटी छोटी चीज़ें ऐड करी गई हैं। एंड इवन अगर आप iPhone 15 सीरीज पे भी हो तो भी आपको एक जंप फील होगा अगर आप इस पे शिफ्ट होते हो। एंड हाँ भाई, इतना ही था इस वाली वीडियो के लिए। आप कमेंट सेक्शन में बताना भाई आपको कैसी लगी ये वीडियो, और हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वाली वीडियो में। बाय बाय।